Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 202 है UPPCS के लिए और इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 202 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। और इस टेस्ट सीरीज़ की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या WhatsApp करके। देखिए गला मेरा कुछ ख़राब है, ठीक है, कल तो पूरा ब्लॉक था इसलिए इसके चलते जो है कोई टेस्ट नहीं आया और आज भी डिले है। देखते हैं एक दो दिन में सही हो तो सही टाइम पर कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ़िलहाल। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन्हें बम्बई त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है? तिलक गोखले नौरोजी, तिलक मेहता तैयब जी, मेहता तेलंग तैयब जी, लाल बाल पाल। लाल मतलब लाला लाजपत राय, बा बिपिन चंद्र पाल और पाल मतलब बाल मतलब बाल गंगाधर तिलक और पाल मतलब बिपिन चंद्र पाल, ठीक है, ये पूरा नाम है, लेकिन उत्तर यहाँ ये नहीं है। यहाँ उत्तर है option number C, Mehta Telang Tyabji, ठीक है, फिरोज शाह मेहता और बदरुद्दीन तैयब जी और तेलंग यानी के टी तेलंग। तो फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग और बदरुद्दीन तैयब जी को बम्बई त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है और इन तीनों ने मिलकर 1885 में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना की थी, इसलिए जाना जाता है इनको। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह वक्तव्य दिया था? किसका वक्तव्य है ये? ये वक्तव्य है दादा भाई नौरोजी का। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। तो राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी, यह जो कथन है वो भारतीय राजनीति के पितामह कहे जाने वाले प्रख्यात राजनेता, उद्योगपति, शिक्षाविद और विचारक दादा भाई नौरोजी का है। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है। किसका है ये वक्तव्य? Jawaharlal Nehru, option number D. देखिए 1929 के लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू ने अपने ऐतिहासिक अध्यक्षीय भाषण में कहा, मैं स्वभाव में समाजवादी हूँ और मेरी राजा महाराजाओं में कोई निष्ठा नहीं है। तो डी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 4 पर आ जाइए। राजनीतिक विरोध प्रदर्शन के निम्नलिखित चार रूपों में से कौन सा व्यक्ति, कौन सा उस व्यक्ति के नाम पर आधारित है जिसने सबसे पहले इसका उपयोग राजनीतिक हथियार के रूप में किया था? घेराव, बंद, हड़ताल, बायकॉट।
सीसी बायकॉट, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। तो आयरलैंड के सीसी बायकॉट के नाम पर ही बायकॉट शब्द का प्रयोग आधारित है। इन्होंने सबसे पहले 1880 में भू राजस्व कम ना करने के संबंध में इस विधा का उपयोग राजनीतिक अस्त्र के रूप में किया था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आज ये निम्नलिखित में से किसने इकतीस दिसंबर 1928 को दिल्ली में हुए सर्वदलीय मुस्लिम सम्मेलन की अध्यक्षता की थी? करीम जलाल, फजली हुसैन, एम ए जिन्ना या आगा खां? इसका answer option number A, Aga Khan. तो आगा खां ने 31 दिसंबर 1928 से 1 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस तक दिल्ली में हुए सर्वदलीय मुस्लिम सम्मेलन की अध्यक्षता की थी और सम्मेलन की मुख्य पृष्ठभूमि 10 सितंबर 1928 में आई नेहरू रिपोर्ट थी। इंपॉर्टेंट है नेहरू रिपोर्ट भी, कई बार प्रश्न बनाया हमने, एग्जाम में पूछे जाते हैं प्रश्न। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। अगस्त 1923 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? Pandit Madan Mohan Malviya, option number D. तो अगस्त 1923 में संपन्न बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा की गई थी। इसमें लगभग 1500 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, जिसमें सनातनी हिंदू, जैन, बौद्ध एवं पारसी भी सम्मिलित थे। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस के आधिकारिक इतिहास के रचयिता थे? प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये, खासकर स्टेट पीसीएस के लिए। और इसका उत्तर है Pattabhi Sitaramayya, option number C. तो डॉक्टर पट्टाभी सीतारामैया प्रमुख राष्ट्रवादी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सरकारी इतिहासकार थे और यह व्यवसाय से चिकित्सक थे Pattabhi Sitaramayya. Question number eight पर अजय निम्नलिखित में से किसके पक्षधर नेहरू थे लेकिन गांधी नहीं थे? देखिए, सत्य में नेहरू भी विश्वास करते थे, गांधी जी भी, अहिंसा में नेहरू जी भी, गांधी जी भी, अस्पृश्यता उन्मूलन में नेहरू जी भी, गांधी जी भी, भारी औद्योगिकरण के विरोधी गांधी जी थे। ठीक है, समर्थन नहीं करते थे, यानी नेहरू जी पक्षधर थे। तो फिलहाल ए है, डी है इसका आंसर। देखिए, नेहरू और गांधी सत्य, अहिंसा और अस्पृश्यता उन्मूलन जैसे राजनीतिक तथा सामाजिक सिद्धांतों के अनुयायी थे, जबकि कई आर्थिक सिद्धांतों पर दोनों में गहरे मतभेद थे। जहां भारत के आर्थिक विकास के लिए गांधी जी ने लघु एवं कुटीर उद्योगों के विकास पर बल दिया, तो वहीं नेहरू जी ने भारी औद्योगिकरण के विकास पर बल दिया या भारी औद्योगिकरण के पक्ष पोषक थे नेहरू जी, गांधी जी नहीं थे।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट वाला ये सवाल है, कौन सा इसमें करेक्ट होगा बताना है। वर्ष 1946 में गठित अंतरिम सरकार में रेलवे तथा परिवहन मंत्रालय का कार्य आसफ अली देखते थे। ठीक है, वर्ष 1904 में लॉर्ड कर्जन ने, लॉर्ड कर्जन के समय में प्राचीन स्मारक संरक्षण कानून पारित किया गया। इसको अलग से भी पूछते हैं, यहाँ तो स्टेटमेंट में डाल दिया कि प्राचीन स्मारक संरक्षण कानून किसके समय में पारित किया गया, तो सही उत्तर लॉर्ड कर्जन ही है। करेक्ट है दूसरा और पहला दोनों के दोनों स्टेटमेंट, कुछ भी गलती इनमें है नहीं, तो सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जारी दीपावली घोषणा पत्र का संबंध था किससे? अस्पृश्यता से, डोमिनियन स्टेटस से, सांप्रदायिक समस्या, श्रमिक नेताओं से। दीपावली घोषणा पत्र का संबंध डोमिनियन स्टेटस से है, बी है इसका आंसर। तो इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन द्वारा जारी किए गए दीपावली घोषणा पत्र का संबंध भारत को डोमिनियन स्टेटस दर्जा बनाने से था। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अकाल पड़ा अठारह सौ इकहत्तर से बहत्तर, उड़ीसा, बंगाल और बिहार में अकाल पड़ा अठारह सौ पैंसठ छियासठ में, मद्रास, मैसूर, हैदराबाद में अकाल पड़ा अठारह सौ छिहत्तर अठहत्तर में और बंगाल में अकाल पड़ा उन्नीस सौ तैंतालीस में। कोई एक सुमेलित नहीं है इसमें। उड़ीसा, बंगाल और बिहार में अकाल पड़ा अठारह सौ पैंसठ छियासठ में सही है, मद्रास, मैसूर, हैदराबाद में अकाल पड़ा अठारह सौ छिहत्तर अठहत्तर में सही है और बंगाल में अकाल पड़ा उन्नीस सौ तैंतालीस, ये भी सही है। पहला वाला गलत है, ठीक है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो अकाल पड़ा था वो पड़ा था अठारह सौ साठ और इकसठ में, न कि इकहत्तर बहत्तर में। तो ऐसे प्रश्न यूपीपीसीएस में मैच करने के लिए हम पूछ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। यह किसने कहा था कि डोडो की भांति, डोडो जो कि एक विलुप्त पक्षी है, साम्राज्यवाद दिवंगत हो चुका है? किसने कहा था? Ramsay MacDonald, Winston Churchill, Mahatma Gandhi, Clement Attlee. बताइए किसका कथन है ये? Option number C, Clement Attlee. तो द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात ब्रिटिश प्रधानमंत्री बने क्लीमेंट एटली ने कहा कि डोडो की भांति साम्राज्यवाद दिवंगत हो चुका है, डोडो जो कि एक विलुप्त पक्षी है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट है प्रश्न। गो, गोखले माई पॉलिटिकल गुरु पुस्तक किसने लिखी है? गोखले माई पॉलिटिकल गुरु महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो पुस्तक किसने लिखी है ये? गांधी जी ने, ठीक है, महात्मा गांधी की पुस्तक है ये। क्वेश्चन नंबर सेवन फोर्टीन पर आ जाइए। उन्नीस सौ सत्ताईस की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? क्या था उन्नीस सौ सत्ताईस की बटलर कमेटी का उद्देश्य? भारत सरकार एवं देशी रियासतों के बीच संबंध सुधारना, ठीक है। यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में भी पूछा जा चुका है, पंद्रह या चौदह में पूछा था।
तो देखिए, भारतीय राज्य समिति ने सर हरकोर्ट बटलर की अध्यक्षता में वर्ष 1927 में एक समिति का गठन किया, जिसे बटलर समिति या बटलर कमेटी कहा जाता है। इस समिति का गठन भारत सरकार यानी उस समय की अंग्रेजी सरकार एवं देसी राजाओं के बीच संबंधों की जांच और स्पष्टीकरण के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर 15 पर आ जाइए। कृषक दिवस कब मनाया जाता है? 23 तारीख सभी में कॉमन है। मंथ कौन सा है? कृषक दिवस ये मनाया जाता है 23 दिसंबर को। तो भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह की स्मृति में हर साल 23 दिसंबर को कृषक दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 16 पर आ जाइए। वर्ष 1856 भारतीय समाज के इतिहास में महत्वपूर्ण था क्योंकि क्या हुआ था? सती प्रथा के खिलाफ एक अधिनियम पारित किया गया था, कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ एक अधिनियम पारित किया गया था, विधवा हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किया गया था। क्या हुआ था? देखिए, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ छप्पन के अधिनियम ने हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह और वैध विवाह पुनर्विवाह के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर किया। इस अधिनियम का उद्देश्य महिलाओं के कल्याण को बढ़ावा देना था और यह अधिनियम हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह को वैध बनाता है और घोषणा करता है कि महिलाओं के पुनर्विवाह के ऐसे किसी भी मुद्दे को नाजायज नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो इससे स्पष्ट हो गया कि वर्ष अठारह सौ छप्पन भारतीय समाज के इतिहास में महत्वपूर्ण था क्योंकि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किया गया था। कुछ एडिशनल चीज़ें अगर हम देखें तो 1870 में कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ एक अधिनियम पारित किया गया था जो ऑप्शन में था, और सती प्रथा के खिलाफ एक अधिनियम अठारह सौ उनतीस में पारित किया गया था। ये दोनों की दोनों सन जो है वो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक द्वारा निम्न जाति की दमनात्मक स्थिति को पहली बार अमेरिका में काले दासों की स्थिति के समरूप देखा गया? क्या है इसका आंसर? ठीक है, यानी वहाँ के निग्रो ज्योतिराव फूले या Jyotiba Phule, option number C. देखिए, महात्मा ज्योति ज्योतिराव फूले ने लगभग 150 साल पहले संयुक्त राज्य अमेरिका में अश्वेतों की स्थिति की तुलना भारत में दलितों से की थी। ठीक है, 1873 में महात्मा ज्योतिराव फूले ने गुलामगिरी नामक एक पुस्तक लिखी जिसका अर्थ है दासता, और इस किताब को लिखने के 10 साल पहले अमेरिकी गृह युद्ध लड़ा जा चुका था, जिससे अमेरिका में गुलामी का अंत हो गया।
महात्मा ज्योतिराव फूले ने अपनी पुस्तक उन सभी अमेरिको, अमेरिकियों को समर्पित की जिन्होंने गुलामी को मुक्त कराने के लिए संघर्ष किया था और इस प्रकार भारत की निम्न जातियों और अमेरिका में काले दासों यानी निग्रो के बीच एक कड़ी स्थापित करना है। ठीक है, इसलिए महात्मा फूले ने, ज्योतिराव फूले ने भारत की निम्न जातियों की दमनकारी स्थिति की तुलना जो है संयुक्त राज्य अमेरिका की काली दासता से की है। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। गांधी जी डैश के लिए चंपारण जिले में अपना पहला सत्याग्रह आंदोलन आयोजित किया। डैश में क्या आएगा? दैनिक मजदूर के लिए, नील कृषक के लिए, मिल मजदूर के लिए, उपरोक्त से कोई नहीं। गांधी जी ने नील कृषक के लिए बिहार के चंपारण जिले में अपना पहला सत्याग्रह, ठीक है, जो है वो आयोजित किया। देखिए, गांधी जी की बात करें तो एक भारतीय वकील, औपनिवेशिक राष्ट्रवादी और राजनीतिक नीतिवादी थे। उन्होंने जो है ब्रिटिश शासन से भारत की स्वतंत्रता के लिए सफल अभियानों का नेतृत्व करने के लिए अहिंसक प्रतिरोध को नियोजित किया और बदले में दुनिया भर में नागरिक अधिकारों और स्वतंत्रता के लिए आंदोलनों को प्रेरित किया गांधी जी ने। अब बात करते हैं नील। देखिए, नील कृषकों के समर्थन में चंपारण सत्याग्रह जो हुआ था 1917 में। तो स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी द्वारा यह पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन था। ये नाम याद रखिएगा, राजकुमार शुक्ला। इन्होंने जो है मनाया था गांधी जी को चंपारण आने के लिए कि वो किसानों की स्थिति देखें। तो गांधी जी बिहार के चंपारण गए इनके कहने पर, ताकि वहाँ के किसानों की स्थिति की जांच की जा सके और वहाँ के किसान जो है भारी करो और शोषक प्रणाली के तहत परेशान थे। देखिए, उन्हें ब्रिटिश बागान मालिकों द्वारा उन्हें किन्हें किसानों को तिनकठिया प्रणाली के तहत नील उगाने के लिए मजबूर किया गया था। गांधी जी जो है इस मामले की जांच करने के लिए चंपारण पहुंचे, लेकिन ब्रिटिश अधिकारियों ने ऐसा करने की अनुमति नहीं दी और गांधी जी किसानों और जनता से समर्थन जुटाने में जो है सफल रहे। जब गांधी एक सम्मन के जवाब में, समन मतलब जो अदालत की तरफ से आता, अदालत का बुलावा या नोटिस उसको कह दो, ठीक है, जब अदालत में पेश हुए तो लगभग 2000 स्थानीय लोग जो है उनके साथ थे और उनके खिलाफ मामला जो है हटा दिया गया और उन्हें जांच करने की अनुमति दे दी गई। ठीक है, गांधी जी के नेतृत्व में बागान मालिक और जमींदारों के खिलाफ शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन के बाद शासक सरकार जो है शोषक तिनकठिया प्रणाली को समाप्त करने पर सहमत हो गई और किसानों को मुआवजे के तौर पर उनसे निकाले गए धन का एक हिस्सा भी मिला। ठीक है, चंपारण संघर्ष को गांधी जी द्वारा सत्याग्रह पर पहला प्रयोग कहा जाता है।
और इस समय के दौरान गांधी जी को लोगों के द्वारा बापू और महात्मा नाम दिया गया। तो सही उत्तर हो जाएगा नील कृषक। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। सन अठारह सौ छप्पन में निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने यह निर्णय किया कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल बादशाह होंगे और उनकी मृत्यु के पश्चात उनके किसी भी वंशज को बादशाह नहीं माना जाएगा? Warren Hastings, Lord Cornwallis, Lord Canning, Lord Dalhousie. प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर है Lord Canning, option number C. देखिए, बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल शासक था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेरठ के सिपाही दिल्ली पहुंचे और उन्हें अपना नेता घोषित किया। ठीक है, मेरठ के सिपाहियों ने किसे अपना नेता घोषित किया? दिल्ली पहुंचकर बहादुर शाह जफर को। पहले तो वे अंग्रेज को चुनौती देने से हिचकिचा रहा था बहादुर शाह जफर, लेकिन बाद में विद्रोह को जो है आशीर्वाद दिया उसने और इस विद्रोह ने सभी को प्रेरित किया। कई छोटे शासकों एवं प्रमुखों को अंग्रेजों के खिलाफ कार्रवाई करने का साहस दिया 1857 के विद्रोह ने। अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग ने यह तय किया कि बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल राजा होगा और उसकी मृत्यु के बाद उसके वंशजों में से किसी को भी शासक के रूप में मान्यता नहीं दी जाएगी, वे सिर्फ प्रधान कहलाएंगे। देखिए, मुगल सम्राट के प्रति यह अपमानजनक व्यवहार भी 1857 के विद्रोह के राजनीतिक कारणों में से एक था। लॉर्ड कैनिंग भारत का पहला वायसराय बना और अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ बासठ तक उसने सेवा की। उसने अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में भी काम किया। उसने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को समाप्त कर दिया और बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना की। ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है। ये प्रश्न है, विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है वैदिक कर्मकांड को, शिक्षकों के मध्य बातचीत को, जैन धर्म की शिक्षाओं को या बौद्धों के नियम, किसको? विनय पिटक, इसका संबंध है ऑप्शन नंबर ए से, मतलब बौद्धों के नियम से। देखिए, त्रिपिटक, त्रिपिटक का अर्थ होता है ट्रिपल बास्केट, जो बौद्ध धर्म ग्रंथों के प्राचीन संग्रह के लिए पारंपरिक शब्द है। विनय को भिक्षुओं और तपस्वियों, तपस्विनों की पीढ़ियों द्वारा याद और जप करके संरक्षित किया गया था। देखिए, विनय पिटक या अनुशासन की टोकरी प्रारंभिक बौद्ध ग्रंथों का संग्रह त्रिपिटक के तीन भागों में पहला है। ठीक है, देखिए, विनय भिक्षुओं और तपस्विनों के लिए बुद्ध के अनुशासन के नियमों को दर्ज करता है। इसमें पहले बौद्ध भिक्षुओं और तपस्विनों और और वे कैसे रहते थे के बारे में जो है कहानियाँ भी शामिल हैं। विनय को बुद्ध के जीवन काल में नहीं लिखा गया था और बौद्ध कथा के अनुसार बुद्ध के शिष्य उपाली जो थे वो सभी नियमों को पूरा पूरी तरह जानते थे और उन्हें याद करने के लिए प्रतिबद्ध थे। बुद्ध की मृत्यु के बाद यानी परिनिर्वाण के बाद उपाली ने प्रथम बौद्ध परिषद में एकत्रित भिक्षुओं के समक्ष बुद्ध के नियमों का पाठ किया और यह पाठ विनय का आधार बना। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बौद्धों के नियम, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक, तीन पिटक हैं ये जिनसे एग्जाम में प्रश्न बन जाते हैं। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस आप एक से दो बार कर सकते हो। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप UPPCS की फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो। इन सभी टेस्ट का पीडीएफ भी आपको पेड टेलीग्राम ग्रुप में ही मिलेगा। तो हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। धन्यवाद।